आज यदि मैं कहने को सब जानते हैं इसलिए कहना उसमें कोई बुरा ही नहीं है कि दिराश्टपती देश का हाइस्ट पेड पेड हाइस्ट पेड इंप्लाई है तो वो टैक्स भी तो देता है हम टैक्स भी देते हैं पहुने तीन लाग रुप्या महिना लेकिन वो कोई कहेगा कि आपको लेकिन जो मिलता है उसकी सब चर्शा करते हैं कि आपको तो पाच लाग मिलता है तो उसमें से हर महिने पौरे तीन लाग निकल जाता है बचा कितना और जितना बचा उससे अधिक तो हमारे अधिकारी हो उन सब को मिलता है कि जो टीचर्स बैठी हुए है ना टीचर्स उन सब को सबसे जाधा मिलता है इसकी बात का उनलेक किवल इसलिए कि ये जो टैक्स पेड है आखिर इनी से विकास होना है तो नुकसान किसका होगा नुकसान हमारा होगा आप ना आपका होगा कही ने कही